वहां पर यासीन मलिक क्या है मुझसे मतलब नहीं इंसान है दाड़ी चोटी चोटी आप थोड़ी दवी हुई है यासीन मलिक जी आए उन्होंने पीला चावन पाइकिट में फेका बालती हमने डाला उपर से ना उपर थे वो उन्होंने डाला पीला चावन जब उनको लगा कि यहां पर डेढ़ सो आदमी है उन्होंने फिर सात बजे वापस गए और नव बजे वापस फिर आए नव बजे देढ़ सो आदमी का पीला चावन बना की लेक को बारा वजे एक कुंटल कोई भी इतना पूरा विस्त में मीडिया का प्रचार है कि राहस समगरी दी जा रही है कोई राहस समगरी यहां नहीं आई लाल चोग में हम सब उपर देखते देखते थक गये हेली काप्टर हेली काप्टर हेली काप्टर घुम रहा एक पैकिट पैकिट यहां घिराब हो यासीन मलिक पचास-पचास किलो की दो वोरी हमारे दो बिल्डिंग है एक इधर 40 समरे इधर डोर मैटरी है पचास-पचास किलो आटा पंदरा लीटर तेल चीनी चाइक पत्ती पानी दवाई बिस्किट हर आइटम वो बारा वजे फुद ला करके देखर के चले गए उसके बाद दूसरी कोई तंजीम आई मुस्लिम की वो हमको खाने पीने की व्योस था दूद चाइक पत्ती दवाई अब हमारे पास इस समय नहीं है मैंने कल भी यह बोला था कि हमारे बच्चे को फिस का एक जटका बिमारी है वो तीन साल का कोर्स था ए सीजगाड दवाई है उसके लिए इतना परिशान थे कि पूछिये मत यह था कि अगर यह खतम हो गई तो फिर उसका तीन साल का पोर्स खतम हो जाएगा हमने यासीर मलीजी से बोला वो कहीं से जा करके एक टेबलेट एक पत्ता ला करके हमको दिया कल तक भी हमारे एक मेंब बाकी कोई भी सरका हमको सबसे बड़ा दुख्या किसी नाम नहीं लगे हैं अमरों मोदी जी कोई भी राजबा एक सो करोन रुपए हमारे अपने सनातन धरम परताफ सभा और साइन बोड का यात्री निवास जमू बैश्रो माता का रुपए कि कमी नहीं है लेकिन किसी ने वहां से एक बार मदद नहीं बेजा कि जमू कस्मीर में कितने हिंदू फसे हैं और सबसे बड़ा टार्गेट यह है कि पूरे जमू कस्मीर का में जो दिल है वो लाल चोग घंडा घर पहले घंडा घर पर राहत पहुचाना था पूरे होटल में यात्री फसे थे सब यहां कि व्यक्ती से रहन Alle कूवके है त써 में जखता सवा कि अगर मुस्म छू लेता है पंडिक माता जी बीपर हैं सादू है वो पानी नहीं पीएंगी और दस बारा तेरा दिन हो गया मैं मुस्लिम के इधर का खाना खा रहा हूँ हमारे सरातन धरम के ठेकेदार हैं वो कहा है कि मेरा एक हिंदू एक सो साथ हाजमित लेकर कि फसा है क्या खाएगा कहा सिखाएगा पैसे खाएगा